शूप प्रभाद बच्चों आज हम लोग इतिहास के अध्यायत तीन ग्रामीन जीवन एवं समाज को पढ़ेंगे और उसको तीन हिस्सों में मैंने बाटा है बच्चों पहला जो हमारा वीडियो है पार्ट वन इसमें हम लोग जानेंगे कमपनी की आए अंग्रेजों की भूर आजस्व वैवस्था स्थाई बंदोबस्ती स्थाई बंदोबस्ती के दोश महलवारी वैवस्था एवं रैयतवारी वैवस्था एवं इन तीनों वैवस्था में जो परिनाम हुए हमारे भारत्य या ग्रामीन समाज में वह सभी के उपरान किस तरह से उन लोगों ने हमारे देश पे पूरी पूर्ण रूप से अपनी प्रभुसत्ता स्थापित कर दी थी अब कंपणी अपनी आए को बढ़ाना चाता है तो कंपणी अपनी आए को बढ़ाने के लिए जो सबसे एहम कदम उठाता है वो है जादा का माल खड़िदना क्योंकि यहां का जो माल होता है जो अध्यों के लिए जरूरी है वो यहां पे बहुत बहतरीन क्वालिटी के मिलते थे और बहुत सस्ता होता था तुलनामक अगर अध्यान करें कि यूरोपीय देशों में वो काफी महंगे होते थे क्योंकि वहां पे इत पढ़्यावरण हैं वो किस तरह से एहम भूमी का दिभाती है किसी भी फसल को उगाने में तो भारत एक ऐसा देश है जहां पे जो भी फसल और द्योग के लिए बहुत मैतुपूर था उस समय उन सभी फसलों को यहां पे बहुत अच्छे दंग से उगाया जाता था तो यहां किसानों के लिए तो बहुत ही खराब बात थी लेकिन जो इस इंडिया कंपणी थी उसके लिए यह फायदेबंद बात थी इसलिए उन्हों को ने क्या किया कि यहां से जो रौ मेटेरियल और द्योग के लिए जरूरी था वो सस्ते से सस्ते दाम में वो खड़ीद लेते थे इसके बाद यदि बात करते हैं तो बंगाल में जमा होने वाले जो पैसे हैं उससे वो निर्याती चीज़े भी खड़ीदने लगे जैसा कि आपको पता होगा कि 1765 इसवी जैसे हम आप देख सकते हैं बोर्ड में लोगों ने लिखा भी है कि 12 अगस्त 1765 इसवी बंगाल की दिवानी यह क्यों मैंने लिखा है इस पर दरासा गवार कर लेते हैं क्योंकि यह जब 1765 इसवी में जब तह बंगाल की दिवानी जो है बच्चों वो कंपनी को नहीं मीली थी तब तक क्या हो रहा था लंदन से जो सोना चांडी वो लोग लाते थे उसी के बदले उन लोग सोना और चांडी लाते थे उसी से खड़िते थे लेकिन जब उनको बंगाल की दिवानी 1765 के बाद उनको मिल गई तो क्या होने लगा कि वो लोग यहां के पैसों से ही सामान को खड़िदने लगे तो अब आप देखेंगे कि बंगाल में जमा होने वाले जितने भी पैसे थ और बोलोग अब उसी का इस्तमाल करने लगे उसी का दोहन करने लगे निर्यात की जाने वाले प्रमुक वस्तों में थी सूती वस्त्र और रेश्मी कपड़ा इन सब का निर्यात यहां से वो लोग खूब करते थे इससे क्या हुआ बच्चों एक तो जिस समय की चर्चा चल रही है उस समय यूरोपिय देशों में अध्योगी क्रांती का यूग था अध्योगी क्रांती के यूग में यह जो सभी बाते हैं वो क्या कर रही थी वहां के अध्योग पतियों को वहां के वैपारियों को यह बहुत फायदा पहुंचा रहा था वहां पे जो आध्योग प का दोहन हो सभी तरह से हमारे भारत वासी और भारत वाशी के जो राजस हो थे उसका दोहन हो रहा था ठीक इसी समय 1770 इसवी में बंगाल में बहुत बड़ा अकाल पड़ता है क्योंकि वहां की अर्थ व्यवस्ता जो है वो पूरी तरह से चर्मणा गई थी जो कारिकर थे वो सब कंपनी के इस तरह के वरताफ के कारण पलायन कर रहे थे और इतना जादा दोहन हो रहा था कि 1770 इसवी में बंगाल में अकाल पड़ा और इसमें अनुमान किया गया कि एक करोड से भी जादा लोगों की मौत हो गई इसमें अब बच्चों हम लोग बात कर लेते हैं कि अंग्रेजों की भू राजस्व व्यवस्ता की जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारती अर्थ व्यवस्ता जो है वो पूरी तरह से नर्ष्ट हो रहा था पूरी तरह से खराब हो रहा था अंग्रेजों के साशनकाल में अब अंग्रेजों को यह लगने लगा था इंस्ट इंडिया कंपणी को किसी भी हालत में क्रिसी में सुधार लाना है और भूमी पे निवेश करना है तो कुछ भूर राजस्व वयवस्ता की कुछ वयवस्ता जो यहां पे हम लोग इस पार्ट में पढ़ेंगे तो उसके बारे में यहां पे हम भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं लेकिन बच्चों ये जो चर्चाएं हैं ये सिर्फ हम लोग गिंदुवार करने वाले हैं क्योंकि बाकी तो आप किताबों में पढ़ लेंगे लेकिन कुछ महतपूर्ण चीज़ें जो आपको हमेशा याद रखना है उन महतपूर्ण बातों को मैंने यहाँ पे लिखाया आप इसको ध्यान से देखिए सबसे पहली बात जो है ये है कि ये स्थाई बंदोबस्ती जो है वो पहले लागू किया गया कब लागू किया गया 1793 इस्वी में 1793 इस्वी में लॉर्ड कॉर्ण वेलिस के काल में ये स्थाई बंदोबस्ती की जो वैवस्ता है ये भारत में लागू की गई अब हम लोग जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं बोर्ड में भारत का मानचित्र बना हुआ है और इस मानचित्र को अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पाएंगे किस्थाई बंदोबस्त की जो नीती है वो कहां-कहां लागू की गई तो बंगाल, बिहार और उडिसा में, बंगाल में सर्व प्रत्रम लागू की गई और उसके बाद बिहार और उडिसा को भी इसके अंतरगत लाया गया और स्थाईवन दोबस्त की मिती इन तीनों जगह पे लागू की गई इसमें क्या था इसमें जमीनदार जो है उसके साथ इस्टी इंडिया कंपणी का एक समझोता होता है कि वो लोग पूरे राजसुन को इकठा करेंगे किसानों से और फिर जमा करेंगे तो यहाँ पर जमिंदार उनको ससक्त करना और उनका समर्थन लेना ये इस्ट इंडिया कमपणी का एक मार्दपूर्ण उद्धिर्श्य इस साई बंदोबस्त निती का था अब होता ये है कि किसान जो है वो पूरी तरह से मजदूर बन जाता है क्योंकि जमिंदार जवरदस्ति उन लोगों से काम करवाते हैं वसूलते हैं उनसे राजस्व वसूलते हैं और इस्ट इंडिया कमपणी का था कि यदि कोई जमिंदार कर नहीं चुका पाता है नहीं किया था कि कितना राजस्वा लगाया जाए अब जमीनदार जो है वो किसान को पूरी तरह से सोशित कर रहे थे क्योंकि कभी भी मौसम अगर किसान के अनुकुल नहीं रहा खेती के अनुकुल नहीं रहा तो भी किसानों को उतना लगान देना पड़ता था जमिनदारों को तो किसान के जो हालाथ है वो इस नीती में बहुत ही बत से बत्तर होते चली गई अब यहां पर देखेंगे कि लगान कितना देना पड़ता था तो जो उपर जो था दस यारवा भाग का दस्वा भाग जो है वो सरकार को दे देना पड़ता था ठीक है और एक भाग जो है वो जमिंदार खुद अपने पास रख लेता था पारिक श्रमीक बोल लीज या वो जो किसानों से काम करवा रहा है इसके एवज में यानि यदि हम लोग देखेंगे कि इसके बाद भी जमिंदार जो है वो जितना वो सरकार को जमा कराता था राजसों में इसके बाद भी उसके पास काफी पैसे बच जाते थे और इससे हुआ ये कि जिस कारण इस्ट निकत्र हो गया अब इसके बाद जैसे ये व्यवस्ता जो है वो सही नहीं रही तो इसके बाद महलवारी व्यवस्ता लागू किया गया और वो 1822 में लागू किया गया महलवारी व्यवस्ता को लागू किया गया महलवारी व्यवस्ता को लागू किया गया महलवारी व्यवस् करने का जो है वह तो जिम्मा अब जमीनदारों से हटा के मुखिया को मुखिया होता था उनको दे दिया गया तो महलदार उन्हीं को कहा जाता था जो गाओं के मुखिया होते हैं उन कि इस तरह से राजसों को इकठा करें और इस इंडिया कमपनी के राजसों में उसको खजाने में उसको जमा करवाए तो पहले उपज का 80% भाग जो है वो लगान की रूप में दे देना पड़ता था लेकिन बाद में जो है विलियम बेंटिक ने इसे घठा के इसमें थोड़ महलवारी विवस्था जो है वो पंझाब उत्ठर प्रदेश और मध्यप्रांथ इन जगों में यह महलवारी विवस्था को लागू किया गया जैसा कि मांचेत्र में देख पा रहे हैंder यहां पर एक और विवस्था की बात करते हैं थो वहैर्यatवारी स्था कि रहायतवार 1792 एस underway मेंहीजन सबसे पहले मद्रास के एक प्रांत में लगाया गया था लेकिन पूर्ण रूप से ठॉंश मॉन्रो जो है वो डियाद्वारी व्यवस्ता को पूर्ण रूप से लागू करते हैं तो रहियतवारी व्यवस्ता जो है वो 1820 इस्वी में लागू होती है और इसको लागू करने वाले जो है उनका नाम था थॉमस भूम्रो अब हम लोग देख लेते हैं कि वो कहां कहां लागू किया गया था तो बच्चों वो बंबई और मद्रास वहां पे रहियतवारी व्यविंदार नहीं था इन सब प्रांक में तो यहां वे जो छोटे-छोटे किसान थे उन्हीं को रहियत या भूमी का स्वामी माल दिया जाता था उनके साथ इस इंडिया कंपनी का सीधा समझोता हुआ उपज से प्राप्त आय का आधा भाग लगान के रूप में उन्हें इस इंडिया कंपनी को जमा करना होता था तो बच्चों अगर हम लोग इस पूरी व्यवस्ता को देखेंगे और आप किताब में इसको और बहतर अच्छे से रेडिंग डालेंगे तो आप देखेंगे कि सभी जितने भी व्यवस्ता लाया गया इसमें भारतिय किसान जो है यह पूरी तरह से इनका दोहन हुआ इनका सोशन हुआ और भारतिय अर्थ व्यवस्ता भी चर्मरा गयी साथ में भूमी का जो हाल है वो भी चर्मरा गया क्योंकि किसानों से जबरदस्तिक भूमी पे फसलों को उप जाया जाने के लिए उन्हें जबरदस्तिक किया जाने ल ऐसे सारी नीटियां जो है ये भारतिये खिसान के लिए बहुत ही हानी कारग साबिग और भीए बात कर 두र हैं भू राजसुर व्यवस्था के परिनाम क्या क्या हुए यह जो सारी वैवस्ता हैं हम लोग अभी पढ़े उसके परिणाम क्या क्या हुए तो सबसे पहला जो हम लोगों ने पढ़ा वो है स्थाई बंदोबस्ती की वैवस्ता तो स्थाई बंदोवस्ती की जो वैवस्ता है इसका क्या परणा हुआ इसको जरा सब लोग देख लेते हैं तो स्थाई बंदोवस्ती जो है वो किसान क्रिशी पर अधिक ध्यान देने लगा क्योंकि उसको अधिक लगान देना पर रहा था इसलिए किसान का पूरा ध्यान प्रिशी पे लगने लगा जमीनदार जो है वो स्थाई रूप से अब भूमी के मालिक बन गए इस बंदोवस्ति की निती से इसके बाद किसान से मजदूर में वो परिवर्तित हो गए हम जैसे कि अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे अब भूमी उनके हाथ में रहा नहीं वो जमीनदारों ने ले लिया था उसका स्वामित्वपना और इसी वज़य से किसान जो है वो अब अपनी ही जमीन पे मजदूर बन के काम करने लगा अब बात करते हैं कि इससे क्या हुआ एक तो किसान जो है वो मजदूर बन गया भूमी की जो उरवर्शंता है उसकी रास हुई साथ में जमीनदार जो है वो सशक्त बन गए लेकिन कमपनी को बहुत बड़ा शती हुआ क्योंकि कमपनी की आए में अब कमी आ गई थे, East India Company और किसान के बीच में जो है, वो सिधा सम्मंध नहीं था तो जमीनदार यहां, वो कोष्ट को एकत्र करके अपने आप सेश्रत बना थे लेकिन East India Company कि आयमें कमी आई अब हम लों बात कर लेते हैं मालवारी वैवस्ता की तो माल हुआरी वैवस्ता के क्या-क्या पड़्टाम थे वो लोग देख लेते हैं सबसे पहला था कि किसानों के हालात इसमें और जादा वत्तर हो गई इसके बाद छोटे-छोटे किसानों की संख्या में व्रिद्धी हो गई क्योंकि बड़े किसान अब रहे ही नहीं उनका जमीन पे कोई हक नहीं रहा तो अब छोटे-छोटे किसान उनके संख्या में व्रिद्धी हो गई उसके बाद घ्रामी अर्थ वैवस्ता जो है वो इसमें पूर्ण तरहके से छिनबिन होके रह गई अब बात कर रहते हैं रहयतवारी वैवस्ता की तो रहयतवारी वैवस्ता में क्या-क्या पढ़े ना हुआ एक तो ये मत्रास में तीस वर्षों तक लाग हो रहा इसके बाद लगान देने के लिए साहुकारों से कर्ज लेने लगे किसान लोग क्योंकि उनको इतना लगान देना पड़ता था कि वो जो उपज कर रहते जो जा रहते उसे लगान देना संबब नहीं हो पा रहा था इस वज़र से साहुकारों से वो लोग कर्च लेने लगे साथ में ये हुआ कि वो लोग अपने भूमी से जो है वो अपना मालिक अना हक खो बैठे इसके कारण कभी-कभी तुन्हें जेल में भी डाल दिया जाता था अगर वो राजस्व देने में देरी करते थे या वो नह सामान चाहिए था tl, उपयोग करना के लिए सामान खड़ी द में जवरत पड़ी, दि जिसके लिए मुद्रा की आवर्ष रखत थी तो हम लोगि इससे पहले बचों अर्थ वववस्ता में आप लोग उने जाना होगा कि पहले क्या होता था कि सामान के बद Lo celle- आर्थ वस्ता जो है वो पूरी तरह से हावी होने लगी साथ में क्रिशी वानी ज्यकरन को भी बढ़ावा मिला